नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
हेमंत सरकार के तीन वर्ष पूरा होने की खुशी में प्रोजेक्ट भवन में कार्यक्रम आज। हेमंत सरकार गुरुवार को यानी 29 दिसंबर को अपने कार्यकाल के तीन वर्ष पूरा करने जा रही है। हेमंत सरकार के तीन साल पूरे होने पर राज्यवासियों के बीच मुख्यमंत्री सौगातों की बरसात करेंगे। बता दें, सरकार के तीन साल पर प्रोजेक्ट भवन में एक कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा, जिसमें विभिन्न योजनाओं के लाभुकों के बीच बारह सौ करोड़ रुपए की सौगात बांटेंगे। इसको लेकर तैयारी पूरी कर ली गई है। अपनी सरकार की तीसरी वर्षगांठ पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन डीबीटी के माध्यम से राज्य के 10 लाख किसानों को सूखा राहत की राशि, 25 लाख प्री मैट्रिक छात्र छात्राओं को छात्रवृत्ति और पाँच लाख साठ हज़ार बच्चों को सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना के लाभ का तोहफा देंगे। प्रोजेक्ट भवन में दोपहर दो बजे से आयोजित कार्यक्रम में बारह सौ करोड़ रुपए से अधिक राशि का वितरण किया जाएगा। इस अवसर पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन सूचना प्रौद्योगिकी और ई गवर्नेंस विभाग द्वारा निर्मित प्रगति पोर्टल और पर्यटन, कला, संस्कृति, खेलकूद और युवा कार्य विभाग के स्पोर्ट इंटीग्रेटेड पोर्टल का भी शुभारंभ करेंगे। राजधानी समेत झारखंड के उत्तरी तथा मध्य भाग बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी, रामगढ़, पलामू, गढ़वा, चतरा में अगले दो दिनों के दौरान कोहरे के साथ न्यूनतम तापमान में धीरे धीरे दो से तीन डिग्री सेल्सियस तक की गिरावट हो सकती है। वहीं दक्षिणी भाग में चार से पाँच डिग्री तक तापमान गिर सकता है। इससे ठंड और बढ़ेगी। मौसम विभाग के अनुसार नए साल में एक जनवरी से तीन जनवरी तक पूरे दिन कोहरा छाए रहने का अनुमान है। बता दें, बुधवार को राजधानी समेत राज्य के कई जिलों में सुबह कोहरे के बाद आसमान साफ रहा। रांची में 31 दिसंबर तक सुबह घने कोहरे के बाद आसमान साफ रहेगा। झारखंड के इकसठ हजार पारा शिक्षकों को जनवरी महीने से मानदेय में चार प्रतिशत तक की बढ़ोतरी होगी। राज्य में कार्यरत लगभग इकसठ हजार पारा शिक्षकों को मिलने वाले मानदेय में अगले साल जनवरी माह से चार प्रतिशत की बढ़ोतरी होगी। इसका लाभ उन पारा शिक्षकों को ही मिलेगा जिनकी सेवा संतोषप्रद होगी और जिनके शैक्षणिक व प्रशैक्षणिक प्रमाण पत्रों का सत्यापन हो चुका है। बता दें, झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद की राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी ने इसे लेकर सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों एवं जिला शिक्षा अधीक्षकों को आदेश जारी कर दिया। सहायक अध्यापक सेवा शर्त नियमावली 2021 लागू होने के बाद पहली बार पारा शिक्षकों के मानदेय में यह वार्षिक वृद्धि होगी। नियमावली में प्रत्येक साल मानदेय में चार प्रतिशत वृद्धि का प्रावधान किया गया है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन आने वाले दिनों में हो सकते हैं गिरफ्तार। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन आत्मविश्वास से लबरेज हैं। गुरुवार को वे अपने शासनकाल के तीन साल पूरा कर लेंगे। उन्होंने विपक्ष को चुनौती देते हुए कहा है कि विपक्ष उन्हें हिला डुला नहीं सकता। अपने आवास पर मीडिया से बातचीत में उन्होंने भविष्य की योजनाओं के साथ साथ तमाम विषयों पर खुलकर बातचीत की।
मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन राजनीतिक हालात से संबंधित सवालों पर यहाँ तक कहा है कि अगर उनकी गिरफ्तारी हो जाए तो उन्हें आश्चर्य नहीं होगा। जब शिबू सोरेन गिरफ्तार हो सकते हैं तो वो किस खेत की मूली हैं। शिबू सोरेन जब देश के कोयला मंत्री थे तो विरोधियों ने कोर्ट कचहरी कराया। जब हम सत्ता में नहीं रहेंगे तो गिरफ्तारी नहीं होगी। ऐसा भी दिन आएगा कि जो लोग ऐसा षड्यंत्र करेंगे उनको दिक्कत होगी। गढ़वा में तेंदुआ का आतंक, फिर एक बच्चे को मार डाला। गढ़वा जिले के रमकंडा रेंज के जंगल से सटे गांव कुसवार में बुधवार की देर शाम तेंदुआ ने एक 12 वर्षीय लड़के हरेंद्र घासी को मार डाला। इस बच्चे को मारने के बाद तेंदुआ ने कुसवार गांव निवासी मंसूर के गौशाला में बांधे एक बैल को भी मार डाला। वहीं दूसरे बैल को गंभीर रूप से घायल कर दिया। बता दें, आदमखोर तेंदुआ के लगातार हमले के बाद अब ग्रामीण काफ़ी गुस्से में हैं। जानकारी के अनुसार बली घासी का 12 वर्षीय पुत्र हरेंद्र घासी बुधवार की शाम अपने दोस्तों के साथ खेलकर घर वापस लौट रहा था। इसी बीच तेंदुआ ने हरेंद्र पर हमला करते हुए उसका गर्दन दबोच लिया और उसे जंगल की ओर खींच कर ले जाने लगा। तेंदुआ को देखते ही शेष दो लड़के डर से चिल्लाने लगे। बच्चे की चिल्लाहट सुनकर आसपास के ग्रामीण दौड़े। तब तेंदुआ बालक हरेंद्र को छोड़कर भाग गया, लेकिन तब तक हरेंद्र की मौत हो चुकी। जनवरी में फिर आएगी कोरोना लहर, एक्सपर्ट ने जताई आशंका। कोरोना वायरस से चीन में तबाही के बाद अब भारत के लिए चिंता की खबर आई है। एक्सपर्ट ने आशंका जताई है कि जनवरी का महीना भारत के लिए काफ़ी मुश्किल हो सकता है। इस महीने कोरोना के नए मामले में बम्पर बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। कहा है कि अगले 40 दिन महत्वपूर्ण होने जा रहे हैं, क्योंकि भारत में जनवरी के मध्य में कोविड मामलों में वृद्धि देखी जा सकती है। जब भी ओमिक्रोन का सब वेरिएंट बी एफ सात भारत आएगा तो एकाएक मामले बढ़ सकते हैं। सरकारी सूत्रों का कहना है कि मृत्यु की संख्या ज़्यादा होने की आशंका नहीं है, लेकिन मामलों की तादाद ज़्यादा हो सकती है। बी एफ सात वेरिएंट पर वैक्सीन के प्रभाव की जांच की जा रही है। सीएम हेमंत ने राष्ट्रीय खादी एवं सरस महोत्सव का किया शुभारंभ। सीएम हेमंत सोरेन ने Ranchi के मोराबादी मैदान में राष्ट्रीय खादी एवं सरस महोत्सव का शुभारंभ किया। इस दौरान उन्होंने कहा है कि अगर देश के लोग अगर स्वदेशी को अपना ले तो कोई भी भारतीय बेरोजगार नहीं रहेगा। खादी को बढ़ावा देने और खादी से रोजगार के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के सपने को पूरा करने के उद्देश्य के साथ बुधवार को मोराबादी मैदान में राष्ट्रीय खादी एवं सरस महोत्सव का शुभारंभ मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने किया। बता दें, 28 दिसंबर से 8 जनवरी 2023 तक चलने वाले इस महोत्सव के शुभारंभ कार्यक्रम में राज्य के श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता भी उपस्थित थे।
जेपीएससी ने जारी किया कैलेंडर। झारखंड लोक सेवा आयोग ने अगले साल तीन महीने का कैलेंडर जारी कर दिया है। कैलेंडर में जनवरी से लेकर मार्च तक आयोग द्वारा आयोजित किए जाने वाले साक्षात्कार और परीक्षा की संभावित तारीखों की घोषणा कर दी है। बता दें, कैलेंडर में विश्वविद्यालयों में सहायक प्राध्यापकों की नियुक्ति के लिए आयोजित हो रहे साक्षात्कार की भी तारीख शामिल है। विश्वविद्यालय में सहायक अध्यापकों की नियुक्ति के लिए दर्शन शास्त्र विषय का साक्षात्कार सत्रह जनवरी, जंतु विज्ञान का साक्षात्कार चौबीस जनवरी, खोरठा का साक्षात्कार इकतीस जनवरी को होगा। मातृभाषा को सीखने सिखाने की प्रक्रिया में शामिल करने की जरूरत, शिक्षा सचिव। मातृभाषा आधारित बहुभाषी शिक्षा विषय पर शहर के एक होटल में आयोजित राज्य स्तरीय सम्मेलन में दूसरे दिन बुधवार को शिक्षा सचिव के रवि कुमार के अलावा अन्य विशेषज्ञों ने अपने विचार साझा किए। के रवि कुमार ने बच्चों की घर की भाषा या मातृभाषा आधारित शिक्षा पर जोर देते हुए कहा है कि बच्चों की मातृभाषा को आधार बनाकर उसे सीखने सिखाने की प्रक्रिया में शामिल करने से बच्चे दूसरी भाषा भी सीख सकते हैं। इसके लिए जरूरी है कि इस प्रक्रिया को शिक्षक अपनाएं। रूम टू रीड संस्था की शक्तिव्रता सेन ने मध्य प्रदेश के बड़वानी और राजस्थान के सिरोही जिले में सरकारी प्राथमिक स्कूलों में बहुभाषी शिक्षा पर किए हुए कार्य और संशोधन पर चर्चा की। उच्च स्तरीय समिति पंद्रह दिन में Jharkhand combined civil services examination rules 2021 में संशोधन की करेगी अनुशंसा। झारखंड लोक सेवा आयोग की ओर से आयोजित की जाने वाली झारखंड संयुक्त असैनिक सेवा परीक्षा के संचालन के लिए गठित the Jharkhand combined civil services examination rules 2021 में कतिपय संशोधन के लिए राज्य सरकार ने त्रिस्तरीय उच्च स्तरीय समिति का गठन किया है। कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग की ओर से जारी अधिसूचना के मुताबिक झारखंड लोक सेवा आयोग से प्राप्त प्रस्ताव की समीक्षा और निर्णय के लिए वन, पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के अपर मुख्य सचिव एल की अध्यक्षता में उच्च स्तरीय समिति गठित की गई है। कृषि शुल्क विधेयक पर मंत्री के साथ चैम्बर की बैठक आज। कृषि शुल्क विधेयक को लेकर बुधवार को चैम्बर भवन में समीक्षा बैठक आयोजित हुई। इसमें सदस्यों ने निर्णय लिया है कि उनतीस दिसंबर को झारखंड चैम्बर की अगुवाई में कृषि मंत्री के साथ बैठक की जाएगी, जिसमें उनसे विधेयक को समाप्त करने का आग्रह किया जाएगा। बैठक में चैम्बर अध्यक्ष किशोर मंत्री, उपाध्यक्ष अमित शर्मा, महासचिव डॉक्टर अभिषेक रामाधीन, सह सचिव रोहित पदोर उपस्थित थे। आठ हजार छात्र छात्राओं को उच्च शिक्षा के लिए कोचिंग पर हर साल 122 करोड़ खर्च। झारखंड के बच्चे को सरकारी नौकरी के लिए प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी हेतु हेमंत सोरेन की सरकार ने एकलव्य प्रशिक्षण योजना तैयार की है। उच्च शिक्षण संस्थानों में दाखिले के लिए मुख्यमंत्री शिक्षा प्रोत्साहन योजना की भी शुरुआत की गई। इसके तहत हर साल आठ हजार विद्यार्थियों को मुफ्त शिक्षा देगी।
इस योजना पर सरकार हर साल 122 करोड़ रुपए खर्च करेगी। बता दें, हेमंत सोरेन सरकार ने कहा है कि झारखंड के युवाओं का भविष्य संवारने के लिए उनकी सरकार मुख्यमंत्री शिक्षा प्रोत्साहन योजना की शुरुआत करेगी। इसके तहत विद्यार्थियों को देश के प्रतिष्ठित इंजीनियरिंग, मेडिकल एवं अन्य व्यावसायिक शिक्षण संस्थानों में दाखिले की तैयारी के लिए मुफ्त में कोचिंग कराने की व्यवस्था की जाएगी। जमशेदपुर जिला में ब्लॉक कोऑर्डिनेटर के पद पर भर्ती। जमशेदपुर जिला झारखंड में ब्लॉक कोऑर्डिनेटर के पद पर वैकेंसी निकली है। यह भर्ती ऑनलाइन मोड में हो रही है। इच्छुक व योग्य उम्मीदवार आयोग की आधिकारिक website Jamshedpur dot N I C dot in के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। इच्छुक उम्मीदवार भर्ती से जुड़ी सभी महत्वपूर्ण जानकारी, आवेदन शुल्क, आवेदन प्रक्रिया, चरण प्रक्रिया उपलब्ध कराई गई है। बता दें, इसमें सैलरी अठारह हज़ार रुपये प्रति माह और लास्ट डेट पाँच जनवरी 2023 रखा गया है। जैन समुदाय के तीर्थ स्थल पारसनाथ में जमकर हंगामा। जैन समुदाय के प्रसिद्ध सम्मेद शिखर जी पारसनाथ की पहाड़ी पर दर्शन करने जा रहे स्कूली बच्चों को रोके जाने से जमकर हंगामा हुआ। इस दौरान मधुबन बाजार को बंद कराया गया। वहीं गैर जैन समाज के लोगों द्वारा विरोध प्रदर्शन को देखते हुए पुलिस ने मोर्चा संभाला। जानकारी के अनुसार कुछ दिनों से जैनियों के मंदिर में गैर जैन धर्मावलंबियों के प्रवेश पर रोक लगाने से लोगों में आक्रोश बढ़ रहा था कि बुधवार को स्कूली बच्चों को पर्वत पर जाने से कुछ जैन यात्रियों द्वारा रोक जाने से लोगों में गुस्सा बढ़ गया और विरोध शुरू हो गया। जमशेदपुर एमजीएम अस्पताल में चौथी लहर को देखते हुए तैयार किए गए 150 ऑक्सीजन बेड। कोरोना की संभावित चौथी लहर को देखते हुए पूरे देश में तैयारी चल रही है। अस्पतालों में उपलब्ध संसाधन की जांच हो रही है। मंगलवार को Mahatma Gandhi memorial medical college अस्पताल में मॉक ड्रिल किया गया। सबसे पहले अस्पताल परिसर में संचालित प्रेशर स्विंग ऑक्सीजन प्लांट की जांच की गई। देखा गया कि बेड तक ऑक्सीजन पहुंचने में कहीं कोई बाधा तो उत्पन्न नहीं हो रही। इसी दौरान सब कुछ ठीक ठाक पाया गया। बता दें, इस मौके पर एडीएम नंदकिशोर लाल व अधीक्षक डॉक्टर रविंद्र कुमार खुद मौजूद थे। हेमंत सरकार तीन साल में 550 को नौकरी दी, सुदेश महतो। हेमंत सोरेन की सरकार के तीन साल पूरे होने पर आजसू पार्टी के प्रमुख सुदेश कुमार महतो ने रोजगार समेत कई मुद्दों पर सरकार को घेरा। आजसू पार्टी के केंद्रीय कार्यालय में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में सुदेश महतो ने कहा है कि सरकार ने तीन साल में जनादेश और जन भावना का अपमान किया है। अपने तीन साल के कार्यकाल में सबसे ज़्यादा झारखंड के युवाओं के साथ विश्वासघात किया गया। नियोजन नीति, रोजगार, बेरोजगारी भत्ता के नाम पर युवा ठगे गए। मुख्यमंत्री ने एक साल में पाँच लाख नौकरी देने का वादा किया था, लेकिन राज्य में तीन साल में महज साढ़े पाँच सौ नियुक्ति हुई है। उन्होंने कहा है कि तीन साल में संसाधनों की लूट मची है और सरकार झूठ पर झूठ बोल रही है। युवाओं को नौकरी मिलने की बजाय उनके हाथ से नियुक्तियां निकली जा रही है।
लोहरदगा डीडीसी ने विकास योजनाओं की समीक्षा की। डीडीसी समीरा एस की अध्यक्षता में मनरेगा, प्रधानमंत्री आवास समेत अन्य योजनाओं की समीक्षा जिला परिषद सभागार में की गई। बैठक में सर्वप्रथम प्रधानमंत्री आवास योजना की समीक्षा की गई, जिसमें प्रखंडों का औसत राज्य के औसत से कम पाया गया। सभी को निर्देश दिया गया कि प्रखंडों का औसत राज्य के बराबर करते हुए आवास निर्माण का कार्य पूर्ण किया जाए। चार हजार लाभुकों द्वारा तीन नोटिस के बावजूद आवास निर्माण कार्य पूरा नहीं किए जाने के संबंध में लाभुकों पर कड़ी कार्रवाई किए जाने का निर्देश प्रखंड विकास पदाधिकारियों को दिया गया। गुमला आपदा प्रबंधन प्राधिकार समिति की बैठक में कोरोना अलर्ट। कोरोना वायरस की गंभीरता को देखते हुए बुधवार को उपायुक्त सुशांत गौरव ने जिला स्तरीय आपदा प्रबंधन प्राधिकार समिति की बैठक की। बैठक में जिले के अस्पतालों में Covid bed, ICU bed, oxygen की तैयारी, जांच के लिए विभिन्न इकाइयों की तैयारी को लेकर उपायुक्त ने आवश्यक दिशा निर्देश दिया। अब तक जिले में सभी सीएचसी सेंटर में 10 बेड तथा सुदूरवर्ती इलाके में एम्बुलेंस गाड़ी की सुविधा उपलब्ध करवा दी गई। इसके अलावा जिले के डॉक्टर की टीम को भी तैयार कर दिया गया है। सभी आंगनबाड़ी केंद्रों में ऑक्सीमीटर कार्यरत हैं। इसके अलावा अन्य तैयारी भी अपने अंतिम चरण में है। बीजेपी सांसद ने बांग्लादेश जा रहे 150 पशुओं को कराया मुक्त। झारखंड में पशु तस्करी को रोकने के लिए गोड्डा से बीजेपी सांसद को सड़क पर उतारना पड़ा। सरैया हाट थाना इलाके में बांग्लादेश भेजे जा रहे करीब 150 से अधिक गौ पशुओं को मुक्त कराकर सांसद ने दो तस्करों को पुलिस के हवाले कर दिया। सांसद निशिकांत दुबे की कार्रवाई से पशु तस्करों में हड़कंप मच गया है। बता दें कि गौ तस्करी के लिए dumka जिला एक कॉरिडोर के रूप में देखा जाता है। dumka के रास्ते पश्चिम बंगाल से पशुओं को बांग्लादेश भेजा जाता है। झारखंड में गौ तस्करी प्रतिबंधित है। पशु हॉट से गौ को खरीदकर ट्रकों से पश्चिम बंगाल के रास्ते बांग्लादेश भेजा जाता है। संथाल परगना के ग्रामीण क्षेत्र में हॉट के साथ एक पशु हॉट भी लगता है। रांची के नामकुम में संतोष सिंह के क्लिनिक में छापा। खुद को वैद्य बताकर इलाज करने वाले संतोष सिंह के रांची स्थित नामकुम के क्लिनिक में बुधवार की दोपहर डॉक्टरों की टीम नामकुम पुलिस के साथ पूछताछ के लिए पहुंची। टीम के पहुंचते ही क्लिनिक में अफरा तफरी मच गई। उक्त वक्त काफ़ी संख्या में इलाज के लिए पहुंचे मरीज अपनी बारी का इलाज कर रहे थे। बता दें, medical officer CHC Arvind Kumar के नेतृत्व में टीम के सदस्यों ने संतोष सिंह से घंटों पूछताछ की। उसके बाद संतोष को अपने साथ सिविल सर्जन कार्यालय ले गए। मेडिकल ऑफिसर अरविंद कुमार ने बताया है कि शिकायत मिली थी कि झोला छाप डॉक्टर जो खुद को वैद्य बताकर इलाज के बहाने ठगी कर रहा है। टीम ने संतोष से क्लिनिक चलाने का डिग्री एवं रजिस्ट्रेशन के कागजात भी मांगे, लेकिन उसने नहीं दिखाया। जांच के बाद क्लिनिक बंद कर दिया गया था, लेकिन दो घंटे बाद दोबारा खोलकर इलाज शुरू कर दिया गया है।
पीएम मोदी ने Ranchi लोकसभा के 26 लोगों की मदद की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Ranchi के 26 लोगों की मदद की है। इन 26 लोगों के इलाज के लिए प्रधानमंत्री राष्ट्रीय आपदा राहत कोष से पचपन लाख इकतालीस हज़ार रुपये दिए। गंभीर व असाध्य रोगों के उपचार के लिए यह राशि दी गई। Ranchi लोकसभा के सांसद संजय सेठ की अनुशंसा पर क्षेत्र के लोगों की इस राशि की मदद की गई। श्री सेठ ने इसके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आभार जताया है। कोडरमा के चेचरो पार्क बदहाल, स्वास्थ्य मंत्री ने लिया संज्ञान। कोडरमा का प्रसिद्ध पर्यटन स्थल तिलैया डैम के सौंदर्यीकरण को लेकर हाल के महीने में कुछ काम जरूर हुए, पर डैम के दूसरे छोर पर स्थित कभी आकर्षण का केंद्र रहने वाला चेचरो पार्क आज अपनी बदहाली पर आंसू बहा रहा है। बता दें, चेचरो पार्क में एक समय में पूर्व प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की प्रतिमा लगाई गई थी, लेकिन आज ये प्रतिमा कई जगहों से क्षतिग्रस्त हो गई। शरारती तत्वों ने प्रतिमा की नाक तोड़ दी है। यही नहीं, अन्य हिस्से में भी प्रतिमा का हाल बुरा है। बुधवार को यह मामला सोशल मीडिया पर सार्वजनिक होने के बाद राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने संज्ञान लिया है। लोहरदगा में जय श्री राम समिति ने शाहरुख खान का फूका पुतला। लोहरदगा जिले के कैरो के मुख्य चौक पर बुधवार को जय श्री राम समिति द्वारा पठान फिल्म के विरोध में प्रदर्शन करते हुए अभिनेता शाहरुख खान का पुतला फूका गया। इस मौके पर मुख्य रूप से जय श्री राम समिति के मुख्य संरक्षक बजरंग उरांव ने कहा है कि लव जिहाद जैसी मानसिकता को बढ़ने नहीं दिया जाएगा। जय श्री राम समिति प्रखंड अध्यक्ष विनोद रविदास ने कहा कि आए दिन देश में जो घटनाएं घट रही है उसे देखते हुए पठान जैसी फिल्म का विरोध करना अति आवश्यक है। हमारी बहन बेटियां लव जिहाद का शिकार होगी तो इसे कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। पंद्रह लाख का इनामी माओवादी कमांडर अमन गांझू का आत्मसमर्पण। कभी बुढ़ा पहाड़ पर सक्रिय रहा पंद्रह लाख का इनामी माओवादी कमांडर अमन गांझू ने आत्मसमर्पण कर दिया है। बता दें, सितंबर महीने में झारखंड पुलिस और केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के संयुक्त ऑपरेशन ऑक्टोपस के तहत बुढ़ा पहाड़ को नक्सलियों से खाली करा लिया गया था। अमन गांझू नक्सल विरोधी अभियान के तहत नक्सलियों से बुढ़ा पहाड़ खाली होने के बाद से ही भागा फिर रहा था। बुढ़ा पहाड़ को खाली कराने के बाद बुढ़ा पहाड़ की चोटी पर झालू डेरा लातेहार जिला में तीसिया एवं नावाटोली तथा झारखंड की सीमा से सटे छत्तीसगढ़ के बलरामपुर जिले में पुंदाग में सुरक्षा बलों ने कैंप स्थापित किया। सुरक्षा बलों के कैंप की बदौलत नक्सलियों को फिर से सक्रिय होने का मौका नहीं मिल पा रहा। यही वजह है कि उस इलाके में जो बचे हुए नक्सली हैं वह या तो भाग रहे हैं या फिर आत्मसमर्पण कर रहे हैं। रामगढ़ में 12 जून से पहले उपचुनाव का ऐलान संभव। झारखंड में एक और उपचुनाव के लिए सियासी मैदान तैयार हो चुका है। पांचवी विधानसभा में यह पांचवा उपचुनाव होगा।
इसके पहले बेरमो, dumka, मधुपुर और मांडर विधानसभा के लिए उपचुनाव हो चुके हैं। बता दें, चारों सीटें यूपीए की थी और यूपीए उम्मीदवार जीते। इस बार कोयलांचल की रामगढ़ विधानसभा में राजनीतिक दलों के बीच सह और मात का खेल होगा। ममता देवी की विधानसभा सदस्यता समाप्त हो गई है। तेरह दिसंबर की तारीख से ही यह प्रभावी हो गया। खाली हुई सीट की जानकारी चुनाव आयोग को भेज दी गई। अब चुनाव आयोग अपनी सुविधा अनुसार 12 जून के पहले उपचुनाव की तारीख का ऐलान करेगा। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.